नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है KahaniKendra में। मेरा नाम है malaybhattacharya। आज आप सुनेंगे sharatchandrachattopadhyay की लिखी कहानी अंधकार में प्रकाश। बहुत दिनों पहले की घटना है। सत्येंद्र चौधरी जमींदार का लड़का था। बीए पास करके वो अपने घर गया था। उसकी मां ने कहा, बेटा लड़की बहुत ही भली है, साक्षात लक्ष्मी है, मेरी बात मान ले, जाकर एक बार देखा। सत्येंद्र ने सिर हिलाकर कहा, नहीं मां, अभी मैं किसी दशा में ये ना कर सकूंगा। ऐसा होने से मैं परीक्षा पास नहीं कर पाऊंगा। क्यों ना कर सकेगा? बहू रहेगी मेरे पास, तू लिखना पढ़ना जारी रखेगा कलकत्ते में, पास होने में तुझे कौन सी बाधा पड़ेगी? मैं समझ ही नहीं पा रही सत्य। नहीं मां, ये कोई सुविधा ना होगी, अभी मुझे समय नहीं है। ये कहते कहते सत्य बाहर जाने लगा था। मां ने कहा, जाना मत, खड़ा रहे, और भी बातें हैं। थोड़ी देर बाद बोली, मैं वचन दे चुकी हूं बेटा, तू मेरा मान रखेगा? सत्य घूमकर खड़ा हो गया। नाराज होकर उसने कहा, मुझसे बिना पूछे ही तुमने वचन दे दिया, क्यों? लड़के की ये बात सुनकर मां का हृदय व्यथित हो उठा। बोली, ये तो मुझसे अपराध हो गया है, किंतु तुझे मां का सम्मान रखना पड़ेगा। बात मान ले सत्य, राजी हो जा। अच्छा अच्छा, बाद में बताऊंगा। ये कहकर सत्य बाहर चला गया। मां बड़ी देर तक चुपचाप खड़ी रही। यही है उनकी एकमात्र संतान। सात आठ वर्ष हुए पति का देहांत हो चुका है। तभी से विधवा स्वयं ही तहसीलदार, नायब आदि रखकर जमींदारी का कार्य चलाती आ रही है। लड़का कलकत्ते में रहकर कॉलेज में पढ़ता है। जगह जमीन के बारे में कोई भी खबर उसे नहीं रखनी पड़ती। मां ने मन ही मन सोच रखा था, लड़के के वकालत पास कर लेने पर उसका ब्याह कर देंगी और पतोहू के हाथ में जमींदारी और गृहस्थी का सारा भार सौंपकर निश्चिंत हो जाएंगी। इसके पहले लड़के को गृहस्थ बनाकर उसकी उच्च शिक्षा में बाधा न डालेंगी, किंतु घटना ने दूसरा ही रूप धारण कर लिया। पति की मृत्यु के बाद इस मकान में इतने दिनों तक कोई शुभ कार्य नहीं हुआ था। उस दिन किसी एक व्रत के उपलक्ष्य में उन्होंने समूचे गांव को निमंत्रण दिया था। स्वर्गीय अतुल मुखर्जी की दरिद्र विधवा ग्यारह साल की लड़की को लेकर निमंत्रण पर आई थी। ये लड़की उन्हें बहुत जंची। केवल सुंदर ही नहीं है, इतनी उम्र में अत्यंत गुणवती भी है। ये बात भी वो दो चार बातों से ही समझ गई थी। मां ने मन ही मन कहा, अच्छा पहले तो लड़की दिखा दूं, उसके बाद कैसे नापसंद होती है देखा जाएगा। दूसरे दिन तीसरे पहर सत्य जलपान करने के लिए ज्यों ही मां के कमरे में घुसा, त्यों ही स्तब्ध होकर खड़ा हो गया। खाद्य पदार्थ के स्थान के ठीक उसके सामने ही बैकुंठ की लक्ष्मी को हीरे मोतियों से सजाकर बैठा रखा गया था। उसके कमरे में घुसते ही मां ने कहा, खाना खा ले। सत्य चौंक पड़ा। उसने ठिठक कर कहा, यहां क्यों, और किसी दूसरी जगह मुझे खाने को दो।
माँ ने मुस्कुरा कर कहा, तू तो सचमुच ब्याह करने नहीं जा रहा है। एक छोटी सी लड़की के सामने तुझे फिर लज्जा क्यों? मैं किसी से भी लज्जा नहीं करता। ये कहकर सत्य उल्लू की तरह मुंह बनाकर सामने के आसन पर बैठ गया। मां चली गई। दो ही मिनट में खा पी कर वो उठ गया। बाहर की बैठक में जाकर क्या देखता है कि मित्र लोग जुट गए हैं और शतरंज बिछा दिया गया है। उसने दृढ़ आपत्ति प्रकट करके कहा, मैं किसी भी तरह बैठ न सकूंगा, मेरे सिर में बहुत दर्द हो रहा है। कहकर कमरे के एक कोने में जाकर तकिए पर माथा टेक कर वो आंखें बंद किए लेटा रहा। मित्र लोग मन ही मन कुछ आश्चर्य में पड़ गए और आदमियों की कमी होने पर शतरंज छोड़कर दूसरे खेल में लग गए। शाम तक बहुत ही कोलाहल होता रहा, किंतु सत्य एक बार भी ना उठा, एक बार भी नहीं पूछा कौन हार गया, किसकी जीत हुई। आज उसे ये सब अच्छा नहीं लगा। मित्रों के चले जाने पर वो मकान के अंदर सीधे अपने कमरे में जा रहा था कि भंडार घर के बरामदे से मां ने पूछा, इतनी जल्दी सोने जा रहा है रे? सोने नहीं, पढ़ने जा रहा हूं। एमए की पढ़ाई इतनी आसान नहीं है, समय नष्ट करने से तो काम नहीं चलेगा मां। ये कहकर वो गूढ़ इशारा करके धमाधम आवाज करता हुआ चला गया। आधा घंटा बीत चुका है, अभी तक उसने एक पंक्ति भी नहीं पढ़ी। टेबल के ऊपर पुस्तक खुली पड़ी है। सहसा उसका ध्यान टूटा। उसने कान लगाकर सुना, छम, और एक क्षण में छम छम। सत्य सीधा होकर बैठ गया। उसने देखा वही आपाद मस्तक गहने पहने लक्ष्मी देवी की तरह लड़की पास आकर खड़ी हो गई। सत्य टकटकी बांधे देखता रहा। लड़की ने मीठे स्वर में कहा, मां ने पूछा है आपकी राय क्या है? सत्य ने एक क्षण चुप रहकर पूछा, किसकी मां? लड़की ने कहा, मेरी मां। सत्य को तुरंत ही उत्तर ढूंढने पर नहीं मिला। एक क्षण बाद उसने कहा, वे मेरी मां से पूछने पर ही जान सकेंगी। लड़की वापस जा रही थी कि सत्य एकाएक पूछ बैठा, तुम्हारा नाम क्या है? राधा रानी। कहकर वो चली गई। सत्य एमए पास करने के लिए कलकत्ता चला आया है। विश्वविद्यालय की सभी परीक्षाएं पास किए बिना तो किसी तरह भी नहीं, बाद को भी नहीं। वो विवाह करेगा ही नहीं, क्योंकि गृहस्थी में जकड़ जाने पर मनुष्य का आत्मसंभ्रम नष्ट हो जाता है। फिर भी रह रहकर उसका मन मानो किसी तरह नहीं लगता है। कहीं भी कोई नारी मूर्ति देखते ही एक छोटा सा मुंह उसके पास ही जाग उठता है और उसी को ढककर अकेले विराजने लगता है। सत्य किसी तरह भी उस लक्ष्मी की प्रतिमा को भूल नहीं सकता। सदा से ही वो नारी के प्रति उदासीन रहा है। अकस्मात ये उसको क्या हो गया है कि राह में, घाट पर कहीं भी एक विशेष अवस्था की कोई लड़की देखते ही उसे अच्छी तरह देख लेने की इच्छा करने लगता है। हजारों चेष्टा करने पर भी वो मानो किसी तरह भी आंखों को घुमा नहीं सकता। देखते देखते एकाएक अत्यंत लज्जित होकर सारा शरीर बार बार सिहर उठता है। वो उसी क्षण किसी भी रास्ते को पकड़कर द्रुत गति से हट जाता है।
सत्य तैर कर स्नान करना पसंद करता था। उसके चोर बागान के डेरे से गंगा जी बहुत दूर नहीं है। प्रायः ही वो जगन्नाथ घाट पर स्नान करने के लिए जाया करता था। आज पूर्णिमा है, घाट पर कुछ भीड़ लगी हुई थी। गंगा स्नान से पूर्व वो जिस उड़िया ब्राह्मण के पास सूखा कपड़ा रखकर पानी में उतरता था, उसी के पास जाते समय एक स्थान पर बाधा पाकर उसने स्थिर होकर देखा, चार पांच आदमी एक तरफ देख रहे हैं। सत्य उन लोगों की दृष्टि का अनुसरण करता हुआ आश्चर्य से स्तब्ध होकर खड़ा हो गया। उसको मालूम हुआ एक ही साथ इतना सौंदर्य उसने और कभी नारी शरीर में नहीं देखा है। स्त्री की अवस्था अठारह उन्नीस से अधिक नहीं है। सादी लाल पाड़े की धोती पहने शरीर पूरे आभूषणों से सजा हुआ, घुटने टेक कर बैठी हुई ललाट पर चंदन की छाप लगवा रही है और उसका ही परिचित पंडा एकाग्र मन से सुंदरी के ललाट पर, नाक पर चंदन अंकित कर रहा है। सत्य पास ही जाकर खड़ा हो गया। पंडे को सत्य से काफी प्रणामी का पैसा मिलता था, इसलिए सुंदरी के चंद्रानन की खातिर छोड़कर हाथ के सांचे को एक तरफ रखकर उसने बड़े बाबू के सूखे कपड़े के लिए हाथ बढ़ा दिया। दोनों की आंखें एक दूसरे से मिल गईं। सत्य ने झटपट कपड़ों को पंडे के हाथ में देकर तेज कदम बढ़ाए और सीढ़ियों के रास्ते पानी में उतर गया। आज उसका तैरना नहीं हुआ। किसी तरह स्नान करके जब वो कपड़े बदलने के लिए ऊपर आया, तब तक वो असाधारण सुंदरी चली गई थी। उस दिन से उसका मन गंगा स्नान के लिए छटपटाने लगा। दूसरे दिन सवेरा होते न होते ही गंगा माता उसे इतनी तीव्रता से बुलाने लगी कि रेगनी पर से एक कपड़ा उतारकर वो गंगा स्नान के लिए चल पड़ा। घाट पर पहुंचकर उसने देखा अपरिचिता सुंदरी अभी अभी स्नान करके ऊपर चढ़ रही है। सत्य खुद भी स्नान करके जब पंडे के पास आया, आज भी वो उसके ललाट को चित्रित कर रहा था। आज भी आंखें लड़ गईं। आज भी उसके समूचे अंग में बिजली सी दौड़ गई। वो किसी तरह कपड़ा छोड़कर जल्दी से चला गया। ये महिला प्रतिदिन भोर में ही स्नान करने आती है, इस बात को सत्य समझ गया था। पहले दोनों की भेंट नहीं हुई थी तो इसका एकमात्र कारण यही था कि पहले सत्य थोड़ा दिन चढ़ाने पर ही स्नान करने के लिए जाया करता था। गंगा के किनारे लगातार आज सात दिनों से ही दोनों की आंखें लड़ती आई हैं, किंतु कभी बातचीत नहीं हुई। शायद इसकी जरूरत नहीं थी, क्योंकि जहां आंखों की ही भाषा पढ़ी जाती है वहां मुख की भाषा नीरव हो जाती है। ये अपरिचिता सुंदरी जो भी हो, उन्होंने आंखों से बातचीत करना सीख लिया है और उस विद्या में पारदर्शी हैं। सत्य का अंतर्यामी अपने निमृत हृदय के अंदर इसे समझा गया था। उस दिन स्नान करके वो कुछ अन्य मनस्क होकर डेरे पर लौट रहा था। सहसा उसके कानों में ये आवाज पड़ी, जरा सुनिए। मुंह ऊपर उठाकर उसने देखा रेलवे लाइन के उस पार वही महिला खड़ी है। उसकी बाईं कोख में जल से भरी पीतल की कलसी है, दाएं हाथ में भीगा कपड़ा। सिर हिलाकर उसने इशारे से बुलाया। सत्य इधर उधर देखकर उसके पास जा खड़ा हुआ। उत्सुक नेत्रों से देखकर मीठे स्वर में बोली, मेरी नौकरानी आज आई नहीं है, कृपया यदि कुछ दूर मुझे साथ पहुंचा दें तो बड़ा अच्छा हो। पहले हर रोज वो अपने साथ नौकरानी लेकर आती थी, आज अकेली है। सत्य के मन में दुविधा पैदा हुई, ये काम अच्छा नहीं है। ऐसा एक बार ख्याल भी आया, किंतु वो नहीं न कर सका। महिला उसके मन का भाव अनुमान में लाकर जरा हंस पड़ी। ये हंसना जिनको मालूम है उनके लिए संसार में कुछ भी अप्राप्य नहीं है।
सत्य ने उसी क्षण चलिए कहकर उसका अनुसरण किया। दो चार कदम अग्रसर होकर महिला ने कहा, नौकरानी बीमार पड़ी है, वो आ ना सकी, किंतु मैं भी गंगा स्नान किए बिना नहीं रह सकती। आपको भी देखती हूँ, यही बुरी आदत है। सत्य ने धीरे धीरे जवाब दिया, जी हाँ, मैं भी प्राय गंगा स्नान करता हूँ। यहाँ आप कहाँ रहते हैं? चोर बगान में हमारा डेरा है। हम लोगों का मकान जोड़ा सांकों में है। आप मुझे पथरिया घाट के मोड़ तक पहुंचाकर बड़ी सड़क पर चले जाइएगा। बड़ी देर तक फिर कोई बातचीत नहीं हुई। चित्तपुर रोड पर पहुंचकर महिला घूमकर खड़ी हो गई। फिर वही चिर परिचित हंसी हंसकर बोली, पास ही हमारा मकान है, अब मैं जा सकूंगी। नमस्कार। नमस्कार कहकर सत्य गर्दन झुकाए झटपट चला गया। उस दिन सारा दिन उसके हृदय के अंदर न मालूम कैसा कैसा होता रहा, उसको लिखकर बताना असाध्य कार्य है। युवावस्था में कामदेव के कुसुम बाण का आघात जिनको सहना पड़ा है, केवल उनको ही याद पड़ेगा, केवल वे ही बता पाएंगे उस दिन क्या हो गया था। सभी नहीं समझेंगे कि किस उन्माद में मतवाला होने पर जल, थल, आकाश, हवा सभी लाल दिखाई पड़ते हैं। समस्त चैतन्य किस तरह चेतना खोकर एक टुकड़ा निर्जीव चुंबक का शलाका की भांति केवल उस एक ही तरफ झुक जाने के लिए ही प्रतिक्षण उन्मुख हुआ रहता है। दूसरे दिन सवेरे सत्य ने जागने पर देखा धूप निकल आई है। व्यथा की एक तरंग उसके गले तक आलोड़ित होकर लुढ़क पड़ी। वो निश्चित रूप से समझ गया आज का दिन बिल्कुल ही व्यर्थ हो गया है। नौकर सामने से जा रहा था, उसको धमकाते हुए उसने कहा, इतना दिन चढ़ाया, मुझे जगा भी नहीं सका। जा, तुझ पर एक रुपया जुर्माना। वो बेचारा भौचक्का हो ताकता रहा। सत्य दूसरा कपड़ा न लेकर रुष्ट चेहरे से मकान के बाहर चला गया। रास्ते में आकर उसने किराए पर गाड़ी ले ली और गाड़ीवान को पथरिया घाट के भीतर से गाड़ी को चलाने का हुक्म देकर वो रास्ते के दोनों तरफ जी जान से नजरें गड़ाए रहा। किंतु गंगा जी के किनारे पहुंचकर घाट की तरफ देखते ही उसका समस्त क्षोभ मानो ठंडा हो गया। उसे लगा मानो एकाएक रास्ते पर फेंका हुआ एक अमूल्य रत्न उसे मिल गया। उसके गाड़ी से उतरते ही उसने मृदु हंसी हंसकर अत्यंत परिचित की तरह कहा, इतनी देर कैसे? मैं आधे घंटे से खड़ी हूं। आप शीघ्र नहा लीजिए, आज भी मेरी नौकरानी आई नहीं है। एक मिनट सब्र कीजिए। ये कहकर सत्य द्रुत गति से पानी में जा उतरा। तैरना उसका जाने कहाँ चला गया। उसने किसी तरह दो तीन डुबकियां लगाकर वापस आकर कहा, मेरी गाड़ी कहाँ चली गई? महिला ने कहा, मैंने उसे भाड़ा देकर विदा कर दिया है। आपने भाड़ा दिया? दे दिया तो क्या हर्ज है, चलिए। ये कहकर एक बार फिर मधुर हंसी हंसकर वो आगे आगे चलने लगी। सत्य बिल्कुल ही सहम गया था, नहीं तो कितना ही निरीह, कितना ही अनभिज्ञ क्यों ना हो, एक बार भी उसे संदेह तो होता कि ये सब क्या है। रास्ते में चलते चलते महिला ने पूछा, आपका डेरा कहाँ है, क्या बताया था? चोर बगान में? सत्य ने कहा, हाँ, वहां केवल चोरों का ही रहना होता है। सत्य ने आश्चर्य में पड़कर कहा, क्यों?
आप तो चोरों के राजा हैं। ये कहकर महिला जरा गर्दन टेढ़ी करके कटाक्षपूर्ण हँसी हंसकर चुपचाप मराल गति से चलने लगी। आज बगल की कलसी अन्य दिनों की अपेक्षा बड़ी थी। उसके भीतर का गंगा जल छल छल शब्दों से, अर्थात, अरे मुग्ध, अरे युवक, सावधान, ये सब छलना है, ये सब धोखा है, कहता हुआ उछल उछल कर व्यंग और तिरस्कार करने लगा। मोड़ के आसपास आकर सत्य ने संकोच के साथ कहा, गाड़ी भाड़ा। महिला ने घूमकर खड़ी होकर अस्फुट मृदु कंठ से जवाब दिया, ये तो आपका दिया ही जा चुका है। इस इशारे को न समझकर सत्य ने पूछा, मेरा दिया जाना किस तरह? मेरे पास और क्या है कि दूँगी? जो कुछ था सभी तो आपने चोरी डकैती करके ले लिया। ये कहकर उसने मुँह फेर कर संभवतः उच्छ्वासित हँसी के वेग को बलपूर्वक रोकने की चेष्टा की। इस अभिनय को सत्य देख न सका था, इसलिए चोरी के इस प्रच्छन्न इशारे ने तीव्र तड़ित रेखा की भांति उसके संदेह के जाल को नीचे से ऊपर तक फाड़कर छाती के अंतस्थल तक उद्भासित कर दिया। उसकी क्षण मात्र में इच्छा हुई इस खुली सड़क पर इन दोनों लाल पैरों पर गिर पड़े, किंतु पल भर में गहरी लज्जा से उसका सिर इतना झुक गया कि वो मुँह ऊपर उठाकर एक बार प्रियतमा के चेहरे की तरफ़ देख भी न सका। चुपचाप मुँह नीचे झुकाए धीरे धीरे चलता गया। उस फुटपाथ पर नौकरानी उनके आदेशानुसार प्रतीक्षा कर रही थी। पास आकर उसने कहा, बहन जी, बाबू साहब को इस तरह नचाती हुई साथ लिए क्यों घूमती फिरती हो? पूछती हूँ कुछ है भी? दो पैसे खींच सकोगी तो? महिला ने हंसकर कहा, ये तो मैं नहीं जानती, किंतु भोले भाले आदमियों की नाक में रस्सी लगाकर घुमाते रहना मुझे अच्छा लगता है। नौकरानी ने भी थोड़ी देर तक खूब हंसकर कहा, इतना भी कर सकती हो तुम, किंतु जो कुछ भी कहो दीदी, देखने में मानो राजपुत्र है। जैसी आँखें हैं, जैसा चेहरा मोहरा है, रंग भी वैसा ही है। तुम दोनों की जोड़ी खूब जचती है। तुम्हारे बराबर जब खड़ा रहकर बातचीत कर रहा था तो लगता था कि मानो एक जोड़ा गुलाब का हो। महिला ने मुँह बिचकाकर हंसकर कहा अच्छा चल, पसंद आ गया है तो तू ही रख लेना। नौकरानी भी टलने वाली नहीं थी, उसने भी उत्तर दिया, नहीं दीदी, उस चीज़ को जीजान से पकड़कर किसी को ना दे सकोगी, ये बात मैं कह देती हूँ। ज्ञानियों ने कहा है, कोई असंभव कांड होने पर उसे आँखों से देखने पर भी कहो मत, क्योंकि अज्ञानी लोग विश्वास नहीं करते। इसी अपराध में बेचारा श्रीमंत कैसे श्मशान चला गया था। जो कुछ भी हो, ये अत्यंत सच्ची बात है कि सत्येंद्र उस दिन अपने डेरे पर जाकर टेनिसन की पुस्तक पढ़ने लगा था और डॉन जुआन का बंगला में अनुवाद करने बैठ गया था। इतना बड़ा हो गया था, किंतु इस संदेह का कणमात्र भी उसके मन में नहीं उठा कि दिन दहाड़े शहर के रास्ते में घाट पर ऐसे अद्भुत प्रेम की बाढ़ बुलाना संभव है या नहीं, अथवा इस बाढ़ के प्रवाह में शरीर छोड़कर तैरना निरापद है या नहीं। दो दिनों के बाद, स्नान कर चुकने के बाद घर लौटने के मार्ग में अपरिचिता स्त्री ने कहा, कल रात को मैं थिएटर देखने गई थी। सरला का कष्ट देखकर छाती फट जाती थी। सत्येंद्र ने सरला नाटक देखा नहीं था, स्वर्णलता पुस्तक पढ़ चुका था। उसने धीरे धीरे कहा, हाँ, बहुत दुख पाकर उसकी मृत्यु हुई। महिला ने लंबी सांस लेकर कहा, उफ, क्या ही भयानक कष्ट है। सरला ने तो अपने पति को इतना प्यार किया, किंतु उसकी जेठानी ऐसा क्यों न कर सकी, बता सकते हो? सत्य ने संक्षेप में जवाब दिया, स्वभाव। महिला ने कहा, ठीक यही बात है, ब्याह तो सभी का होता है, किंतु सभी स्त्री पुरुष क्या एक दूसरे को समान प्यार कर सकते हैं? नहीं। कितने ही मनुष्य ऐसे हैं जिन्होंने मरने तक प्रेम किया है, परंतु इसे जान भी ना सके। जान लेने की सामर्थ्य भी उनको नहीं रहती। देखा नहीं है कितने आदमी ऐसे हैं जो गाना बजाना हजार अच्छा होने पर भी मन लगाकर सुन नहीं सकते। कितने ही आदमी किसी भी दशा में क्रोध नहीं करते, क्योंकि क्रोध कर ही नहीं सकते। लोग जरूर उनका गुणगान करते हैं, किंतु उनकी निंदा करने को मेरी इच्छा हो रही है। सत्य ने हंसकर कहा, क्यों? महिला ने उत्तेजित कंठ से उत्तर दिया, वे असमर्थ हैं इसलिए। असमर्थता के कुछ कुछ गुण रहे तो रह भी सकते हैं, किंतु इसमें दोष ही अधिक है। यही जैसे सरला का जेठ, स्त्री के इतने बड़े अत्याचार से उसे क्रोध नहीं हुआ। सत्य चुप ही रहा। उसने फिर कहा, और उनकी स्त्री वही प्रमदा, कैसी शैतान औरत रही। मैं रहती तो उस राक्षसी का गला दबा देती। सत्य ने हंसते हुए कहा, रहती किस तरह? प्रमदा नाम की वास्तव में तो कोई औरत थी ही नहीं, वो तो कवि की कल्पना। महिला ने बीच में ही रोककर कहा, तो फिर ऐसी कल्पना ही क्यों? अच्छा, सभी कहते हैं सभी मनुष्यों के भीतर भगवान है, आत्मा है, किंतु प्रमदा का चरित्र देखने से मालूम नहीं होता कि उसके अंदर भी भगवान थे। सच कह रही हूं तुमसे, बड़े बड़े लोगों की पुस्तकें पढ़कर लोग अच्छे आचरण वाले होंगे, मनुष्य को मनुष्य प्यार करेगा, ये तो नहीं है। उल्टे ऐसी पुस्तकें लिख डाली कि पढ़ने से मनुष्य के ऊपर मनुष्य के मन में घृणा उत्पन्न हो जाती है। विश्वास नहीं होता कि सचमुच ही सभी मनुष्यों के हृदय में भगवान का मंदिर है। सत्य ने आश्चर्य में पड़कर उसके मुंह की तरफ देखकर कहा, तुम शायद किताबें बहुत पढ़ती हो। महिला ने कहा, अंग्रेजी तो मैं नहीं जानती, बांग्ला पुस्तकें जो भी प्रकाशित होती हैं सब पढ़ जाती हूँ। यही तो बड़ा रास्ता है, चलो ना हमारे मकान पर, जिनकी पुस्तकें हैं सब दिखाऊंगी। सत्य चौंक उठा, तुम लोगों के मकान पर? हाँ, हमारे मकान पर। चलो, चलना पड़ेगा तुमको। एकाएक सत्य का चेहरा पीला पड़ गया। वो भयभीत होकर बोल उठा, ना ना, छी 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 छी, कुछ भी नहीं, चलो। ना ना, आज नहीं, आज रहने दो। ये कहकर सत्य कांपते हुए तेज कदमों से चला गया। आज अपनी इस अपरिचिता प्रेमिका के प्रति गहरी श्रद्धा के बोझ से उसका हृदय दबा जा रहा था। प्रातःकाल स्नान करके सत्य धीरे धीरे डेरे पर लौट आया था। उसकी दृष्टि थकावट से भरी सजल थी। आंखों की पलकें भी वैसी ही भीगी हुई थीं। आज चार दिन बीत चुके हैं, उस अपरिचिता प्रियतमा को वो देख नहीं सका है। अब वो गंगा स्नान करने नहीं आती। आकाश पाताल न जाने कहाँ कहाँ झांका, न जाने वो इधर कई दिनों से क्या क्या सोचता रहा है, उसकी सीमा नहीं है। कभी कभी ये दुश्चिंता भी मन में उठी है, हो सकता है कि वो जीवित ही नहीं है, शायद मृत्युशैया पर पड़ी है, कौन जानता है। वो उस गली को तो जरूर ही जानता है, किंतु और कुछ नहीं पहचानता।
किसका मकान, कहाँ मकान, कुछ भी नहीं जानता। याद करने से, सोचने से, अनुताप, आत्मग्लानि से हृदय जल जाता है। क्यों उस दिन वहाँ नहीं गया? क्यों उसके हार्दिक अनुरोध की उपेक्षा उसने की? उसने सचमुच ही प्यार किया था। ये आँखों का नशा नहीं था, हृदय की गंभीर तृष्णा थी। उसमें छल कपट की छाया मात्र भी नहीं थी। जो कुछ था, वो सचमुच ही निस्वार्थ, पवित्र हृदय भरा स्नेह था। बाबू, सत्य ने चौंक कर देखा। उसकी वही नौकरानी जो उसके साथ आती थी, रास्ते के किनारे खड़ी है। सत्य ने घबराकर उसके निकट जाकर भर्राई हुई आवाज़ में पूछा, क्या हो गया है उनको? ये कहने के साथ ही उसकी आँखों में आँसू आ गए, संभाल नहीं सका। दासी ने मुँह नीचे झुकाकर हँसी को छिपा लिया। शायद हंस देने के भय से ही मुँह नीचे किए ही बोली, दीदी बहुत बीमार है, आपको देखना चाहती हैं। चलो, कहकर उसी क्षण सम्मति देकर आँखें पोंछकर उसके साथ चल पड़ा। जाते जाते उसने पूछा, क्या बीमारी है? बिगड़ गई है क्या? नहीं, वैसा नहीं, किंतु तेज बुखार है। सत्य ने मन ही मन हाथ जोड़कर माथे पर लगाया, फिर प्रश्न नहीं किया। मकान के सामने आकर देखा, खूब बड़ा मकान है। दरवाजे के पास बैठा हुआ एक दरबान झूम रहा है। दासी से सत्य ने पूछा, मेरे चलने पर तुम्हारी दीदी के बाबा बिगड़ तो नहीं उठेंगे? वे तो मुझे पहचानते नहीं। दासी ने कहा, दीदी के पिता नहीं हैं, केवल माँ है। बहन जी की तरह वे भी आपको खूब प्यार करती हैं। सत्य और कुछ न कहकर अंदर चला गया। सीढ़ियों से चढ़कर तिमंजले के बरामदे में जाकर उसने देखा, आसपास एक दूसरे से सटे तीन कमरे हैं। बाहर से जितना दिखाई पड़ता है, उससे मालूम हुआ कि वे खूब सजे सजाए हुए हैं। कोने के कमरे से ऊँची हँसी के साथ तबला और घुंघरू की आवाज़ आ रही थी। दासी ने हाथ से दिखाकर कहा, उस कमरे में चलिए। दरवाजे के सामने जाकर उसने हाथ से पर्दे को हटाकर खूब ऊँचे स्वर में कहा, दीदी, ये लो अपने नागर को। तेज हँसी और कोलाहल उठा। अंदर जो कुछ देखा, उससे सत्येंद्र का सारा मस्तिष्क उलट पलट गया। उसको मालूम हुआ मानो अचानक उसे मूर्छा आ रही है। किसी तरह दरवाज़ा पकड़कर वो उसी जगह पर आँखें बंद करके चौखट पर बैठ गया। कमरे के अंदर फर्श पर मोटी गद्दी के बिछौने पर दो तीन भद्र पोशाक वाले पुरुष बैठे हैं। एक हारमोनियम, एक तबला लिए बैठा है और एक आदमी एकाग्र मन से शराब पी रहा है। और वो वो शायद अभी अभी नाच रही थी। दोनों पैरों में घुंघरू का ढेर बंधा हुआ है। तरह तरह के गहनों से अंग अंग सुशोभित है। सुरारंजित दोनों आँखें ढुलक रही हैं। तीव्र चाल से समीप सरक आने पर सत्य का एक हाथ पकड़ा और खिलखिलाकर हँसते हुए उसने कहा, दोस्त को मिर्गी की बीमारी है क्या? नहीं भाई, मज़ाक मत करना। उठो, इन सबसे मैं बहुत डरती हूँ। प्रबल बिजली छू जाने से हतचेतन मनुष्य जिस प्रकार काँप कर हिल उठता है, उसके हाथ के संस्पर्श से सत्य आपाद मस्तक उसी तरह काँप कर हिल उठा। महिला ने कहा, मेरा नाम है श्रीमती बिजली, तुम्हारा नाम क्या है दोस्त? हौवा, कौवा?
सभी आदमी हो होकर ठठा कर हंस पड़े। दीदी की दासी हँसी की चोट से बिल्कुल लुढ़क गई और फर्श पर झुक गई। क्या ही मज़ा है, जानती हो दीदी? बिजली ने बनावटी क्रोध के स्वर में धमकी देकर कहा, चुप रह, ज्यादती मत कर। आइए, बैठिए। यह कहकर ज़बरदस्ती सत्य को खींचकर ले आई। एक कुर्सी पर बैठाकर उसके पैरों के पास घुटने टेक कर हाथ जोड़कर उसने गाना शुरू कर दिया। जो मनुष्य शराब पी रहा था वो उठकर आया और पैरों के पास लेटकर उसने प्रणाम किया। उसे नशा हो गया था। रोता हुआ बोला, महाराज जी, बहुत ही पातकी हूँ मैं। जरा सी चरण रेणु। भाग्य की विडंबना से आज सत्य ने स्नान करके एक रेशमी धोती पहन ली थी। जो आदमी हारमोनियम बजा रहा था उसको कुछ कुछ होश हवास था। उसने सहानुभूति के स्वर में कहा, क्यों बेचारे को झूठ मूठ मूर्ख बना रही हो? बिजली ने हँसते हँसते कहा, वाह, झूठ मूठ क्यों? वो सच्चा मूर्ख है, इसलिए तो दिन दहाड़े अपने घर लाकर तुम लोगों को तमाशा दिखा रही हूँ। अच्छा, सिर की शपथ, सच बता भाई, तूने मुझे क्या समझ लिया था? रोज गंगा स्नान करने जाती हूँ, इसलिए ब्राह्मों भी नहीं हूँ, मुसलमान या क्रिस्तान भी नहीं हूँ। हिंदू घर की इतनी बड़ी सयानी लड़की या तो सधवा नहीं तो विधवा। किस मतलब से दिल लगाकर प्रेम कर रहा था बता तो? ब्याह करेगा इसलिए या बहला फुसला कर भाग खड़े होने के लिए? भारी हँसी का ठहाका मच गया। उसके बाद सभी मिलकर वैसी ही बातें कहने लगे। सत्य ने एक बार भी मुँह ऊपर नहीं उठाया, किसी बात का उत्तर नहीं दिया। वो मन ही मन क्या सोच रहा था ये वो बताएगा ही किस तरह, और बताने से समझेगा भी कौन? रहने दो। बिजली एकाएक चौंक कर खड़ी हुई, बोली, वाह, मैं तो खूब ही भली हूँ। जाग तो क्षेमो, जाग जा, बाबू का खाना ले आ, स्नान करके आए हैं। वाह, मैं केवल मजाक ही कर रही हूँ। ये कहते कहते उसकी थोड़ी ही देर पहले की व्यंग्य वक्रोक्ति में अग्नि उत्तप्त कंठ ध्वनि अकृत्रिम स्नेह परिपूर्ण अनुताप से सचमुच ही ठंडी पड़ गई। क्षण भर बाद दासी ने एक थाली खाद्य सामग्री लाकर रख दी। बिजली अपने हाथ में लेकर फिर घुटनों के बल बैठकर बोली, मुँह पर उठाओ, खाओ। इतनी देर तक सत्य अपनी सारी शक्ति को एकत्र करके अपने को संभाल रहा था। इस बार मुँह ऊपर उठाकर शांत भाव से उसने कहा, मैं खाऊँगा नहीं। क्यों? जात भी चली जाएगी। मैं क्या डोम हूँ या चमार हूँ? सत्य ने उसी तरह शांत स्वर में कहा, तब तो मैं खा लेता, आप जो भी हैं वही हैं। बिजली ठठाकर हंसती हुई बोली, देखती हूँ बुद्धू बाबू भी छुरा छुरी चलाना जानते हैं। ये कहकर वो फिर हंस पड़ी, किंतु वो केवल शब्द मात्र की ध्वनि थी, हँसी नहीं, इसलिए और कोई उस हँसी में शामिल नहीं हो सका। सत्य ने कहा, मेरा नाम सत्य है, दृढ़ नहीं। मैंने छुरी छुरा चलाना कभी सीखा नहीं, किंतु अपनी गलती का पता लग जाने पर उसको सुधार लेना सीखा है। बिजली एकाएक कोई बात कहने जा रही थी, किंतु उसे दबाकर अंत में उसने पूछा, मेरा छुआ ना खाओगे? नहीं। बिजली उठ खड़ी हुई। उसके परिहास के स्वर में इस बार तीव्रता जा मिली। जोर देकर उसने कहा, तुम्हें खाना ही होगा, ठीक कहती हूँ, आज नहीं तो कल, नहीं तो दो दिनों के बाद खाओगे ही तुम। सत्य ने गर्दन हिलाकर कहा, देखिए, गलती सभी से होती है। मेरी गलती कितनी बड़ी है इसका पता सभी पा गए हैं, किंतु आपकी भी गलती रही है। आज नहीं, अगले जन्म में नहीं, किसी काल में भी आपका छुआ खाऊँगा नहीं। अनुमति दीजिए मैं जाऊँ। आपकी सांसों के स्पर्श से मेरा खून सूखता जा रहा है। उसके चेहरे पर गंभीर घृणा की ऐसी ही सुस्पष्ट छाया पड़ गई कि वो उस मतवाले की दृष्टि से भी न बच सकी। उसने सिर हिलाकर कहा, बिजली बीबी, अरसिकेशु रसस्य निवेदनम। जाने दो जाने दो, सवेरे के आमोद को भी इसने मिट्टी में मिला दिया। बिजली ने जवाब नहीं दिया। स्तंभित होकर सत्य के चेहरे की तरफ ताकती हुई खड़ी रही। सचमुच ही उससे भारी गलती हो गई थी। उसने कल्पना नहीं की थी कि ऐसा मुंहचोर शांत मनुष्य इस तरह की बातें कर सकता है। सत्य आसन छोड़कर उठ खड़ा हुआ। बिजली ने मीठे स्वर में कहा, जरा बैठो। मतवाला सुन लेने पर चिल्ला उठा, हम्म हम्म हम्म, पहली चोट में जरा जोर लगाकर खेलेगा। जाने दो जाने दो, छोड़ दो इसे, छोड़ दो। सत्य कमरे के बाहर चला आया। बिजली पीछे आकर रास्ता रोककर चुपके चुपके बोली, वे लोग देख लेंगे इसलिए ना, नहीं तो हाथ जोड़कर मैं कहती मैंने भारी अपराध किया है। सत्य दूसरी तरफ मुंह करके चुपचाप खड़ा रहा। उसने फिर कहा, यही पास वाला कमरा मेरा पढ़ने का कमरा है, एक बार देखोगे नहीं? एक बार आओ, माफी मांगती हूँ। नहीं, कहकर सत्य सीढ़ी की तरफ बढ़ चला। बिजली उसके पीछे पीछे चलती हुई बोली, कल मुलाकात होगी? नहीं। फिर क्या कभी मुलाकात ना होगी? नहीं। बिजली का गला रूंध गया। खंखार कर बलपूर्वक गला साफ करके बोली, मुझे विश्वास नहीं होता कि फिर मुलाकात ना होगी, किंतु वो भी यदि ना हो तो बताओ मेरी इस बात पर तुम विश्वास करोगे? फूटी फूटी आवाज सुनकर सत्य आश्चर्य में पड़ गया, किंतु इन पंद्रह सोलह दिनों में जो अभिनय उसने देखा उसके सामने तो ये कुछ भी नहीं है। तो भी वो मुंह घुमाकर खड़ा हो गया। उस मुंह की हर रेखा में सुदृढ़ अविश्वास पढ़कर बिजली की छाती फट गई, किंतु वो करेगी क्या? हाय हाय, विश्वास कराने के सभी उपायों को उसने कूड़े की तरह अपने ही हाथ से झाड़ू लगाकर फेंक दिया है। सत्य ने पूछा, क्या विश्वास करूं? बिजली के दोनों होंठ कांपने लगे, किंतु उसका स्वर नहीं फूटा। आंसुओं के बोझ से दबी हुई दोनों आंखों को उसने पल भर के लिए ऊपर उठाकर झुका लिया। सत्य ने इसे भी देख लिया, किंतु आंसू की क्या नकल नहीं होती? बिजली मुंह उठाए बिना ही समझ गई सत्य प्रतीक्षा कर रहा है, किंतु उस बात को वो अपने मुंह से किसी तरह नहीं निकाल सकती जो बाहर निकलने के लिए उसकी छाती की ठठरियों को तोड़ तोड़ कर चूर बना रही है। उसने प्यार किया है, जिस प्यार का कण सार्थक बनाने के लोभ से वो इस सौंदर्य के भंडार शरीर को भी संभवतः एक टुकड़ा पुराने सड़े कपड़े की तरह छोड़ सकती है, किंतु कौन उस पर विश्वास करेगा? वो तो है दागी आसामी। अपराधों के अनगिनत चिन्ह समूचे शरीर में चिपकाए विचारक के सामने खड़ी होकर आज किस मुंह से ये बात निकालेगी कि अपराध करना ही उसका पेशा जरूर है, किंतु इस बार वो निर्दोष है। जितनी ही देर होने लगी उतना ही वो समझने लगी कि विचारक उसको फांसी का हुक्म देने जा रहा है, किंतु किस तरह वो रोकेगी? सत्य अधीर हो उठा था। उसने कहा, मैं जा रहा हूँ। बिजली तो भी अपना मुंह ऊपर ना उठा सकी, किंतु इस बार उसने कह दिया, जाओ, किंतु जिस बात का मैं अपराध में डूबी रहने पर भी विश्वास करती हूँ, उस बात का अविश्वास करके तुम अपराधी मत बन जाना। विश्वास करना, सभी के शरीर में भगवान निवास करते हैं और मरण काल तक वे शरीर को छोड़कर नहीं जाते। थोड़ी देर तक रुकी रहकर उसने आगे कहा, सभी मंदिरों में देवता की पूजा भले ही नहीं होती, लेकिन देवता तो भी देवता ही हैं। उनको देखकर सिर भले ही न झुका सको, किंतु उनको रौंद कर तुम जा भी नहीं सकते। ये कहकर मुंह ऊपर उठाकर उसने देखा, सत्य सचमुच ही धीरे धीरे चला जा रहा है। स्वभाव के विरुद्ध विद्रोह किया जा सकता है, किंतु उसे उड़ा तो दिया नहीं जा सकता। नारी शरीर पर सैकड़ों अत्याचार चल सकते हैं, किंतु नारीत्व की तो उपेक्षा नहीं की जा सकती। बिजली है नर्तकी वेश्या, तो भी तो है वो नारी। आजीवन सैकड़ों अपराधों की अपराधिनी है, तो भी तो है नारी शरीर। एक घंटे के बाद जब वो इस कमरे में वापस आ गई, तब उसकी लांछित अर्धमृत नारी प्रकृति अमृत संस्पर्श से जाग उठी थी। इस अत्यंत अल्प समय के बीच उसके समूचे शरीर में कैसा अद्भुत परिवर्तन हो गया है, इसका पता उस मतवाले तक को भी लग गया है। मुंह खोलकर वो बोल उठा, क्या भाई जी, आंखों की पलकें क्यों भीगी हैं? बाप रे, छोकरा कितना धाकड़ है, ऐसी चीजों को भी मुंह में नहीं जाने दिया। मुझे दो, थाली इधर बढ़ा तो दो। ये कहकर खुद ही थाली खींचकर वो निगलने लगा। उसकी एक बात भी बिजली के कानों में नहीं गई। एकाएक अपने ही पैरों पर उसकी नजर जा पड़ी तो पैरों में बंधी घुंघरू की लड़ियों ने मानो बिच्छू की तरह उसके दोनों पैरों को लपेट कर दांत गड़ा दिए। उसने झटपट उन सबको खोल कर फेंक दिया। एक आदमी ने पूछा, खोल क्यों दिया? बिजली ने मुंह ऊपर उठाकर कुछ हंसकर कहा, फिर नहीं पहनूंगी इसलिए। अर्थात? अर्थात अब नहीं, बाई जी मर गई। शराबी मिठाई खा रहा था, बोला, किस रोग से बाई जी? बाई जी फिर हंस पड़ी। ये थी वही हंसी। हंसते हुए चेहरे से उसने कहा, रोग में बत्ती जलाने से अंधकार मर जाता है, सूर्य उगने से रात्रि मर जाती है। आज उसी रोग से तुम लोगों की बाई जी सदा सदा के लिए मर गई मित्र। चार वर्ष बाद की बात है। कलकत्ते के एक बड़े मकान में किसी जमींदार के लड़के का अन्नप्राशन हो रहा है। खिलाने पिलाने का बड़ा समारोह खत्म हो गया। संध्या के बाद बाहरी मकान के आंगन में बैठकर जमकर आमोद प्रमोद नाच गान का उद्योग आयोजन चल रहा है। एक तरफ तीन चार नर्तकियां हैं, ये ही नाच गान करेंगी। दुमंजिले के बरामदे में चिक पर्दे की आड़ में बैठी हुई राधा रानी अकेली नीचे का जन समागम देख रही थी। निमंत्रित महिलाओं का अभी तक शुभागमन नहीं हुआ है। चुपचाप पीछे आकर सत्येंद्र ने कहा, इतना मन लगाकर क्या देख रही हो, बताओ तो। राधा रानी ने पति की तरफ घूमकर हंसते हुए चेहरे से कहा, जो देखने के लिए सभी आ रहे हैं, बाहरी लोगों की सजावट बनावट, किंतु अचानक तुम यहाँ?
पति ने हंसकर जवाब दिया, अकेले ही बैठी हुई हो, इसलिए जरा गपशप करने के लिए आया हूँ। वाह, अच्छा देख ही रही हो तो बताओ तो भला उनमें से सबसे अधिक किसको तुम पसंद करती हो? उसी को। कहकर राधा रानी ने उंगली उठाकर जो महिला सभी के पीछे बिल्कुल सादी पोशाक में बैठी हुई थी की ओर इशारा किया। पति ने कहा, वो तो बिल्कुल ही दुबली है। भले ही हो, पर वो सबसे अधिक सुंदर है। बेचारी गरीब है, उसके शरीर पर गहने वगैरह इन दोनों की तरह नहीं हैं। सत्येंद्र ने गर्दन हिलाकर कहा, हो सकता है, किंतु इन लोगों की मजदूरी कितनी है जानती हो? नहीं। सत्येंद्र ने हाथ दिखाकर कहा, इन दोनों की है तीस रुपए, उसकी है पचास, और जिसको तुम गरीब कहती हो उसकी है दो सौ रुपए। राधा रानी चौंक उठी, दो सौ? क्यों, वो क्या अच्छा गायन करती है? कानों से सुना नहीं है कभी। लोग कहते हैं चार पांच साल पहले खूब अच्छा ही गाती थी, किंतु अब गा सकेगी या नहीं कहा नहीं जा सकता। तो इतने रुपए देकर ले क्यों आए? इससे कम में तो वो आती ही नहीं। इतने में भी वो आने को राजी नहीं थी। बहुत मनाने कहने सुनने से लाई गई है। राधा रानी ने और भी आश्चर्य में पड़कर पूछा, रुपया देकर मनाना और कहना सुनना क्यों? सत्येंद्र पास ही एक कुर्सी खींचकर बैठ गया और बोला, इसका पहला कारण है उसने अपना व्यवसाय छोड़ दिया है। गुण उसमें जितने ही क्यों ना हो, इतना रुपया सहज में कोई देना भी नहीं चाहता, उसको भी कहीं नहीं जाना पड़ता, यही है उसकी युक्ति। दूसरा कारण है मेरी अपनी गरज। इस बात पर राधा रानी ने विश्वास नहीं किया तो भी आग्रह के साथ उसके समीप सटकर बोली, तुम्हारी गरज राख है, किंतु व्यवसाय छोड़ क्यों दिया? सुनोगी? हाँ कहो। सत्येंद्र ने एक क्षण मौन रहकर कहा, उसका नाम है बिजली। किसी समय यहाँ कोई आदमी आ टपकेगा रानी, कमरे में चलोगी? चलूंगी। ये कहकर राधा रानी उसी क्षण उठकर खड़ी हुई। पति के पैरों के पास बैठकर सब कुछ सुनकर राधा रानी ने आंचल से आंखें पोंछ डाली। अंत में उसने कहा, इसलिए आज उसका अपमान करके बदला लोगे? ये बुद्धि तुमको किसने दी? इधर सत्येंद्र की अपनी आंखें भी सूखी नहीं थीं। अनेक बार गला भी जकड़ता जा रहा था। बोला, अपमान तो है ही, किंतु उस अपमान को हम तीनों के सिवा और कोई जान ना सकेगा, कोई जानेगा भी नहीं। राधा रानी ने उत्तर नहीं दिया। फिर एक बार आंचल से आंखें पोंछकर वो बाहर चली गई। निमंत्रित भले आदमियों से बैठक भरी हुई है और ऊपर के बरामदे में बहुत से स्त्री कंठों की लज्जा भरी आवाजें आवरण को भेद कर आ रही हैं। दूसरी नर्तकियां तैयार हो चुकी हैं, केवल बिजली अब तक सिर झुकाए बैठी हुई है। उसकी आंखों से आंसू झर रहे थे। लंबे पांच वर्षों में उसके संचित रुपए पैसे खत्म हो गए थे, इसलिए अभाव के थपेड़े से बाध्य होकर फिर उसी काम को स्वीकार करके आई है जिसको उसने शपथ करके छोड़ दिया था। उसी के सामने वो मुंह ऊपर उठाकर खड़ी नहीं हो सकती थी। अपरिचित पुरुषों की तृष्णा भरी दृष्टि के सामने शरीर इस तरह पत्थर की तरह भारी होगा, पैर इस तरह बटुर कर टूट जाना चाहेंगे, इसकी कल्पना भी वो दो घंटे पहले न कर सकी थी।
आपको बुला रही हैं। बिजली ने मुंह ऊपर उठाकर देखा, पास ही खड़ा है एक बारह तेरह साल का लड़का। उसने ऊपर का बरामदा दिखाकर कहा, माँ आपको बुला रही हैं। बिजली विश्वास न कर सकी। उसने पूछा, मुझे कौन बुला रही है? माँ बुला रही है। तुम कौन हो? घर का नौकर। बिजली ने गर्दन हिलाकर कहा, मुझको नहीं किसी और को बुलाया होगा, तुम फिर पूछ कर आओ। थोड़ी देर बाद आकर वो बोला, आपका नाम बिजली है ना? आपको ही बुला रही हैं, चलिए मेरे साथ, माँ खड़ी हैं। चलो। कहकर बिजली झटपट पैरों के घुंघरू खोलकर उसका अनुसरण करके अंदर चली आई। उसने मन में सोचा, मालकिन की विशेष कुछ फरमाइश है, इसलिए इतनी बुलाहट है। सोने के कमरे के पास राधा रानी बच्चे को गोद में लेकर खड़ी थी। भयभीत कुंठित पद से बिजली ज्यों ही उसके सामने आ खड़ी हुई, त्यों ही राधा रानी संभ्रम के साथ उसका हाथ अंदर खींच कर ले आई और एक छोटी सी चौकी पर जबरदस्ती बैठाकर हंसते हुए बोली, दीदी पहचान सकती हो मुझे? बिजली आश्चर्य से हतबुद्धि हो गई। राधा रानी ने गोद के बच्चे को दिखाकर कहा, छोटी बहन को भले ही तुम न पहचान सकी दीदी, इसके लिए मैं दुख नहीं करती, किंतु इसको न पहचान लेने से सचमुच ही खूब झगड़ा करूंगी। ये कहकर मुंह मोड़कर वो मुस्कुराने लगी। ऐसी हंसी देखकर भी बिजली कोई बात न कह सकी, किंतु उसका अंधेरा आकाश धीरे धीरे साफ होने लगा। उस अनिद्य सुंदर मातृमुख के सद्य विकसित गुलाब के समान शिशु के मुंह की तरफ उसकी दृष्टि निबद्ध हो रही। राधा रानी निस्तब्ध थी। बिजली टकटकी बांधे देखती हुई अकस्मात उठ खड़ी हुई। दोनों हाथ पसार कर बच्चे को गोद में लेकर जोर लगाकर छाती से सटाकर झरझर रोने लगी। राधा रानी ने कहा, पहचान लिया दीदी, पहचान लिया बहन। राधा रानी ने कहा, दीदी समुद्र मथकर उसका जहर तुम खुद ही पी गई हो और समस्त अमृत तुमने इस छोटी बहन को दे दिया है। तुमको उन्होंने प्यार किया था, इस कारण ही मैं उनको पा गई हूँ। सत्येंद्र का एक छोटा फोटोग्राफ हाथ में उठाकर बिजली एक टक देख रही थी। मुंह ऊपर उठाकर मुस्कुराकर उसने कहा, विष का विष ही तो अमृत है बहन, मैं वंचित नहीं हूं बहन। उसी विष ने इस घोर पापिष्ठा को अमर बना दिया है। राधा रानी ने इस बात का उत्तर देकर कहा, उनसे भेंट करोगी दीदी? बिजली ने एक क्षण आंखें बंद करके स्थिर रहकर कहा, ना बहन, चार वर्ष पहले जिस दिन वे इस अस्पृश्या को पहचान कर बहुत ही घृणा से मुंह फेर कर चले गए थे, उस दिन घमंड करके मैंने कहा था तुमसे फिर मुलाकात होगी, फिर तुम आओगे, किंतु मेरा वो घमंड रहा नहीं, फिर वे आए नहीं। किंतु आज मैं देख रही हूं किस लिए दर्पहारी ने मेरे उस दर्प को तोड़ दिया। वे तोड़ देने पर भी किस तरह गढ़ डालते हैं, छीन लेने पर भी किस तरह लौटा देते हैं, ये बात मुझसे अधिक आज कोई नहीं जानता बहन। ये कहकर बिजली ने फिर एक बार अच्छी तरह आंचल से आंखें पोंछ कर कहा, प्राणों की ज्वाला से भगवान को निर्दय, निष्ठुर कहकर मैंने बहुत ही दोषी बनाया है, किंतु अब मैं देख रही हूँ इस पापिष्ठा पर उन्होंने क्या ही दया की है। उनको वापस लाकर दे देने से ही मैं सब तरह से मिट्टी हो जाती, उनको भी ना पाती, अपने को भी खो देती। राधा रानी का गला रूंध गया था, वो कुछ भी बोल न सकी। बिजली ने फिर कहा, मैंने सोचा था कभी भेंट होने पर उनके पैर पकड़कर फिर एक बार माफी मांग कर देखूं, किंतु अब इसकी मुझे जरूरत नहीं है। केवल इस चित्र को ही दे दो दीदी, इससे अधिक मैं कुछ नहीं चाहती। चाहने से भगवान तो चाहेंगे नहीं, मैं जा रही हूं। ये कहकर वो उठ खड़ी हुई। राधा रानी ने भारी स्वर में पूछा, फिर कब भेंट होगी दीदी? फिर भेंट नहीं होगी बहन, मेरा एक छोटा सा मकान है, उसे बेचकर जितना शीघ्र हो चली जाऊंगी। अच्छी बात है, बता सकती हो बहन, क्यों अचानक उन्होंने इतने दिनों बाद मुझे याद किया था? जब उनका आदमी मुझे बुलाने गया तब उसने क्यों एक झूठा नाम बताया था? लज्जा से राधा रानी का चेहरा लाल हो उठा। वो मुंह झुकाए चुप ही रही। बिजली ने थोड़ी देर तक सोचकर कहा, शायद मैं समझ गई, अपमानित करने के लिए। नहीं, इसके सिवा इतनी कोशिश करके मुझे लाने का तो मैं और कोई कारण नहीं देखती। राधा रानी का सिर और भी झुक गया। बिजली ने हंसकर कहा, तुमको लज्जा किस बात की है बहन, किंतु उनकी भी भूल है। उनके पैरों पर सैकड़ों करोड़ प्रणाम कहकर कह देना कि वो बात नहीं होने की है। मेरी अपनी कहलाने लायक कोई चीज अब नहीं है। अपमान करने से सारा अपमान उनके ही शरीर पर लगेगा। नमस्कार दीदी। नमस्कार बहन। उम्र में बड़ी होने पर भी तुमको आशीर्वाद देने का अधिकार मुझे नहीं है, लेकिन मैं हृदय और मन से प्रार्थना करती हूँ बहन, तुम्हारी सुहाग की चूड़ी अक्षय बनी रहे।